अगर कोई पी के नौटंकी करता है उसको 10 साल की सजा दो। सबसे पहले जो नीतीश बाबू की सरकार बनी थी तो इन्होंने खुल के लाइसेंस दिया था दारू बेचने का। 400 की है वो हजार रुपए बारह सौ रुपए की खुलेआम ब्लैक मार्केटिंग हो। कौन मना करेगा? nitish kumar जी नहीं जानते हैं या nitish kumar के सारे नेता दारू नहीं पीते हैं? भैया आतंकवादी भी नरेंद्र मोदी की सरकार पैदा करती है। इस देश में हिंदू मुसलमान का राइट भी नरेंद्र मोदी की सरकार कराती है। बलात्कार जितने भी होते हैं परसेंटेज इनके बाबाजी या इनके नेता करते हैं। और अमित शाह जी खुल के नेशनल न्यूज पे बोल चुके हैं कि भैया ये तो चुनावी जुमला हम छोड़ते हैं, ये तो वैसा देश का अभागा मुख्यमंत्री है कि अपने बाप का कर्म में भी भाग नहीं लिया। ये इससे बड़ा ढोंगी और इससे बड़ा लोभी कौन होगा? सुप्रीम कोर्ट सरकार की पिट्ठू बन के नाच सकता है। और क्या कहते हैं, गोदी मीडिया की तो बात ही निराली है। जितनी मीडिया है मोदी, योगी, अमित शाह, इस पे आके सारा न्यूज चैनल खत्म हो जाता है। पाँच सौ रुपए वोटर, हजार रुपए वोटर, वीडियो आपको निकाल के दिखाऊं, चार वीडियो दिखाऊंगा अभी आप।
मेरे साथ इस समय dhaneshwar mehto हैं, भारतीय मित्र पार्टी के मुखिया हुए। आप National Dastak पे अक्सर इनको देखते होंगे, सुनते होंगे। एक पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, मुखिया हैं, बिहार की राजनीति पे बहुत अच्छी नज़र रखते हैं, अच्छी पकड़ रखते हैं। सर, आप बिहार की राजनीति को बहुत नज़दीक से देख रहे हैं। वहाँ के मुख्यमंत्री nitish kumar बार-बार कहते हैं कि यहाँ, आ, पूरे तौर से शराब बंद है, लेकिन हाल के दिनों में हम देखें कि लगातार लोगों की मौत हो रही है। विपक्ष हो या कोई, आ, और राजनीतिक पार्टी लगातार हमला कर रहा है, लेकिन वो सही जवाब नहीं दे रहे हैं।
सबसे पहले तो मैं आपके National Dastak को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि आप निष्पक्ष एक कहें तो जो मीडिया होनी चाहिए वो हैं और सभी तरह के न्यूज आप दिखाते हैं, इसके लिए बहुत बहुत National Dastak को बहुत बहुत बधाई। दूसरी बात, बिहार में शराबबंदी, बिहार में शराबबंदी है कहाँ? कितनी दारू चाहिए, किस चौक पे चाहिए, किस गांव में चाहिए, कहाँ चाहिए, आपको आसानी से मिल जाएगा। ये शराबबंदी का देखिए एक चीज मानना पड़ेगा आपको कि जब से भारतीय जनता पार्टी की एनडीए गठबंधन की सरकार बनी है, और बिहार में तो पिछले 16 सालों से कंटिन्यू सरकार है एनडीए गठबंधन की, तो यदि हम कहें कि ये सब फालतू फंड के ड्रामेबाजी में बहुत माहिर पार्टी है ये दोनों, चाहे वो जेडीयू, जेडीयू हो या भारतीय जनता पार्टी हो, तो इसमें कहीं कोई शक नहीं है। पहला जो पंचवर्षीय था माननीय nitish kumar जी का, वास्तव में उन्होंने विकास पुरुष के नाते विकास का काम किया था बिहार में। उसके बाद तो ये ऐसे दिन प्रतिदिन सत्ता के लोभ में ढीले पड़ते गए पड़ते गए, और अब इनकी ये स्थिति है कि बिहार में ना तो इनसे क्राइम कंट्रोल है, ना बलात्कार कंट्रोल है, ना दारूबंदी कंट्रोल है, और जो दहेज प्रथा वाला कानून लगाए थे सब पूरी तरह से फ्लॉप है।
तो खास तौर से यदि बिहार में मैं तो कहूँगा कि दारू को चालू कर दिया जाए और हर प्रदेशों में चालू कर दिया जाए ताकि आपको ब्लैक मार्केटिंग इसकी बंद हो जाए। कानून सख्त बनाने की जरूरी है दारू में। अगर कोई पी के नौटंकी करता है उसको 10 साल की सजा दो, अगर घर वाली अपने बाल बच्चों के साथ दुर्व्यवहार करता है तो उसको अंदर डाल दो। ये सब कानून की जरूरी है। और ये सब, और सबसे पहले जो नीतीश बाबू की सरकार बनी थी तो इन्होंने खुल के लाइसेंस दिया था दारू बेचने का, हर गांव में, हर चौक चौराहे पे। अब किसी को कहावत वही हो गई ना कि एक स्मैकिए को किसी को नशा लगाने की लत लगा दो, उसके बाद कहो यार तुम तो नशा करना छोड़ दो, तो वही काम nitish kumar जी कर रहे हैं बिहार में। पहले तो इन्होंने खूब दबा के दारू को खुल के बिकवाया, और जब इसके लत के आदी हो गए लोग तो अब ये दारू बंदी करके अपने नेताओं का, अपने सरकारी कर्मचारियों का जेब भरने का, यानी कि जो बोतल 400 की है वो हज़ार रुपये बारह सौ रुपये की खुलेआम ब्लैक मार्केटिंग हो रही है। यह है बिहार की स्थिति। थाना को हफ्ता जाता है, हर थाना को जाता है, हर थानेदार से लेके चौकीदार तक दारू पी के टुल रहता है। तो किस पे कार्रवाई होगी, कौन दारू बंदी करेगा? ये सब फालतू फंड की नौटंकी चल रही है।
ये बड़ा आरोप लगा रहे हैं आप पूरे
मैं भैया आरोप,
ये सुशासन बाबू के काम पे आप आ, सवाल खड़ा कर रहे हैं, वहाँ के कानून व्यवस्था के बारे में बोल रहे हैं कि आप थाने में शराब पिया जा रहा है।
भाई मैं तो कहता हूँ nitish kumar जी को मुझे एक महीने का मौका दे, कौन कौन से थाने का चाहिए उनको रिपोर्ट सबका वीडियो के साथ मैं दे दूंगा। मैं आरोप नहीं लगाता, प्रूफ के साथ आरोप लगाता हूँ, वरना केंद्र सरकार मुझे जो है दो बारी सीबीआई जांच मेरे ऊपर बिठा के कब का मुझे जेल में सड़ा रही होती। मैं ऐसे नहीं हवा में बात करता, जब प्रूफ होते हैं, सबूत होते हैं, तब बोलता हूँ। और बिहार का बच्चा बच्चा जानता है इस चीज़ को, कौन मना करेगा? nitish kumar जी नहीं जानते हैं या nitish kumar के सारे नेता दारू नहीं पीते हैं? कौन नहीं पीता दारू? ये फालतू फंड की नौटंकी चलती है देश के अंदर। जितना पब्लिक को आप मूर्ख बनाओगे उतना बड़ा नेता बनोगे।
अच्छा, आप तो पहले nitish kumar का आ, सपोर्ट कर रहे थे, अचानक से एनडीए में गठबंधन होता है उनका अब, और फिर विरोध कर रहे हैं आप लोग, वजह इसकी?
मैंने कभी नीतीश जी के बारे में कभी कोई शब्द का इस्तेमाल ही नहीं किया, जब एनडीए गठबंधन में थे तब भी, क्योंकि तब काम करते थे और मैं काम को पसंद करता हूं, चाहे वो किसी भी दल के नेता हो, मैं इससे इत्तेफाक नहीं रखता हूं। अगर आज नरेंद्र मोदी जी देश के लिए काम करेंगे तो मैं निश्चित है नरेंद्र मोदी को तहे दिल से स्वागत करूंगा और उनकी बड़ाई करूंगा। लेकिन वो भी देश की जनता को मूर्ख बना रहे हैं। दो करोड़ नौजवान को रोजगार, स्विस बैंक से काला धन, सौ दिन में महंगाई कम, दो करोड़ प्रत्येक साल नौजवानों को रोजगार, तो मैं मूर्ख बनाया देश की जनता को, सौ दिन में महंगाई कम कर दूंगा, सब चीज उल्टा ही किया। तो क्या इनकी तारीफ करूं?
बोलते थे तीन चार दिन के अंदर बलात्कार की फांसी की सजा हो जाती है। अब इनके टाइम, इनके शासनकाल में उस फांसी की सजा छोड़िए, उस बेचारी को दो बजे रात में उत्तर प्रदेश में देखा ना, बलात्कार होता है एक दलित लड़की का, उसको दो बजे रात्रि में दवा जला दिया जाता है, कोई इंसाफ नहीं, उसके पूरे परिवार को समाप्त कर दिया जाता है। उन्नाव में घटना, हाथरस में घटना, मतलब ये तमाम सारी घटनाएँ। तो ये बोलते कुछ हैं, धरती पे कुछ और ही नजारा नजर आता है। बोलते किसानों की हमने आय दुगुनी कर दी, तो भैया जब किसान इतने माला माल हो रहे हैं हमारे देश के, तो ये धरना प्रदर्शन क्यों कर रहे हैं? तो ये उग्रवादी हैं। इनके टाइम के अंदर कोई आतंकवादी हमला नहीं होता है, फिर भी पुलवामा हमला हो जाता है और ये चुनाव जीत जाते हैं। भैया आतंकवादी भी नरेंद्र मोदी की सरकार पैदा करती है। इस देश में हिंदू मुसलमान का राइट भी नरेंद्र मोदी की सरकार कराती है। बलात्कार जितने भी होते हैं परसेंटेज इनके बाबाजी या इनके नेता करते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि देश का सारा सिस्टम जो है, जब से मोदी जी की सरकार आई है, एनडीए गठबंधन की सरकार देश में चल रही है, तब से देश का सारा सिस्टम बिगड़ के खत्म हो चुका है। जो भी सिस्टम है, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर है कहिए, चाहे महिलाओं के प्रति, बच्चों के प्रति, छात्रों के प्रति, सबका भविष्य इन्होंने खराब करने का काम किया है। आज बता दें कि कौन सा डिपार्टमेंट एक इनके सपोर्ट में है। सब डरा हुआ, सहमा हुआ जी रहा है।
लेकिन उत्तर प्रदेश में तो योगी जी कहते हैं कि ये कानून का राज चल रहा है, यहाँ कानून मजबूत हुआ है। दूसरी तरफ गृह मंत्री कहते हैं कि इन दिनों देश बहुत सुरक्षित हाथों में है। एक तरफ मोदी जी और योगी जी की तरफ इशारा था कि महिलाएं रात के दो बजे भी आसानी से निकल सकती हैं, जो आप आरोप लगा रहे हैं।
जी बिल्कुल सही कहा था। अभी ये क्या कहते हैं, ये अमित शाह जी ने कहा कि छठ पर्व में, दीपावली में लड़कियां खुल के स्कूटी पे घूम सकती हैं जेवर लटका के त्योहारों में। त्योहार में सोचने की बात है, आप अपने घर परिवार के साथ रहेंगे या लुच्चे लफंगे बच्चे हैं जो आप परिवार को छोड़ के रोड पे घूमने जाएंगे? क्या मैं गलत कह रहा हूं? हर परिवार का बाहर से भी आदमी आता है त्योहार में, अपने घर में अपने बाल बच्चों के साथ समय देने में। कौन सा मूर्ख आदमी है कि त्योहार में स्कूटी लेके घूमेगा रोड पे? भैया ये जुमलेबाज की सरकार है। और अमित शाह जी खुल के नेशनल न्यूज पे बोल चुके हैं कि भैया ये तो चुनावी जुमला हम छोड़ते हैं। तो ये अमित शाह जी का चुनावी जुमला है। बात रही योगी बाबा की, तो ये तो ऐसे बाबा ढोंगी बाबा हैं जो अपने बाप के संस्कार में भी शामिल नहीं हो सकते हैं। ये ऐसे ढोंगी बाबा हैं कि अपने बाप के दास संस्कार में भी नहीं गए, क्योंकि सत्ता और राजनीतिक इनका जीवन का एक लक्ष्य है। अरे भैया मैं एक हजार बार ऐसी गद्दी को लात मारना पसंद करूंगा यदि कोई कह दे कि मैं अपने माँ बाप को छोड़ दूं, नहीं छोड़ूंगा। वो मेरा जीवन दाता है।
और हिंदू समाज में रीति रिवाज के अनुसार कर्म, हर बच्चे का अधिकार है अपने माँ बाप का कर्म करना। ये तो वैसा देश का अभागा मुख्यमंत्री है कि अपने बाप का कर्म में भी भाग नहीं लिया। ये इससे बड़ा ढोंगी और इससे बड़ा लोभी कौन होगा?
आपको डर नहीं लग रहा है ऐसे बोल रहे हैं?
अरे डर,
योगी जी उठवा लेते हैं सीधे।
अरे उठाओ यार, कोई अमर होके आया है क्या? या योगी बच जाएगा, नरेंद्र मोदी कभी नहीं मरेगा। जो आया है दुनिया का अटल सत्य है, जो इस संसार में आया है उसको जाना है। कोई दो दिन आगे आया है, दो दिन कोई पीछे, दो दिन आगे, यही सिस्टम है। बात रही मौत की, जिस दिन आनी होगी कोई नहीं बचा सकता है। तो हम देश के लिए जीते हैं, समाज के लिए जीते हैं, और जब तक जीवित है dhaneshwar mehto, देश की आवाज, समाज की आवाज और सच्चाई की लड़ाई लड़ता रहूंगा।
अच्छा, जो जो आप बोल रहे हैं कि सुरक्षा नहीं मिल रहा है, नौकरी नहीं मिल रही है, जो प्रधानमंत्री वायदे किए हैं वो सारा वायदा फेल नज़र आ रहा है, लेकिन वो कागज़ में, होर्डिंग में, बैनर में हर जगह ये दावा कर रहे हैं कि हमने रोज़गार दिया है, आ, सुरक्षा बढ़ा है, लेकिन उसके बावजूद महंगाई पे कोई कुछ नहीं बोल रहा है। दूसरा सवाल ये है कि टीवी अखबार एकदम खामोश है इन सब बातों को, बिल्कुल नहीं कर रहा है वो।
भाई देश जब से मोदी जी आया है, एक परिवर्तन तो आया है कि कम से कम देश में कौन-कौन बिक सकता है, ये मोदी जी ने सिद्ध करके दिखाया। सुप्रीम कोर्ट बिक सकता है, समझ रहे हैं ना, डायरेक्ट कह रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट बिक सकता है, सुप्रीम कोर्ट सरकार की पिट्ठू बन के नाच सकता है। और क्या कहते हैं, गोदी मीडिया की तो बात ही निराली है, वो तो वारे न्यारे हो गए भाई, गोदी मीडिया का राज हो गया। तो देश का मीडिया एक इतनी स्वतंत्र स्वतंत्र चीज थी, जब उसके ऊपर मोदी जी ने अपना कब्जा जमा लिया है तो आप समझ सकते हैं कि देश के हालात आने वाले समय में बहुत खराब होने वाले हैं, बहुत खराब होने वाले हैं। ये तो मैं धन्यवाद आप जैसे चैनलों को देता हूं, social media को देता हूं, जो अभी भी निष्पक्ष पत्रकार जीवित हैं और वो अपनी जो उनका काम है वो कर रहे हैं। इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं आप सबको।
नहीं, कांग्रेस के टाइम में ये जो महंगाई बढ़ती थी, कुछ पैसा बढ़ता था पेट्रोल पे, सड़क पे आ जा रहे थे लोग, और आज सौ के पार डीजल पेट्रोल है, गैस सिलेंडर, राशन है, तेल, सब्जी, इन सब के दाम आसमान छू रहे हैं, लेकिन इस पे भी एक बड़ा हिस्सा है जो सपोर्ट कर रहा है महंगाई का।
अब मैं बता रहा हूं, नहीं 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 नहीं, महंगाई को कोई सपोर्ट नहीं कर रहा। भारतीय जनता पार्टी रोड पे उतरती थी, विपक्षी सभी दल रोड पे उतरते थे। मीडिया इनकी माइनेज की हुई थी, क्योंकि मीडिया मुकेश अंबानी और गौतम अडानी की है सारी, तो सारा फोकस जो है इनका मतलब मीडिया इनके कैप्चर में था तो ये दिन है तो दिन है, रात है तो रात है। अभी भी आप देख लो, जितनी मीडिया है, मोदी, योगी, अमित शाह, इस पे आके सारा न्यूज़ चैनल खत्म हो जाता है। अगर 100 खबरें चलती हैं तो 90 खबरें मोदी, योगी और अमित शाह पे खत्म हो जाती है। 10 परसेंट में हल्का फुल्का विपक्ष को दिखाना, इधर उधर का दिखाना।
अच्छा, पिछले दिनों लगातार जिस तरह से घटना बढ़ रही है, त्रिपुरा हो, आसाम हो, जम्मू कश्मीर हो, उत्तर प्रदेश हो, उसी क्रम में यूपी अब चल पड़ा है, बिहार चल पड़ा है। जहाँ जहाँ लोग एक्टिविस्ट हो, वकील हो, छात्र हो या पत्रकार हो, अगर सच्चाई को उजागर कर रहे हैं तो या तो उनको आ, उनकी लाश मिलती है या फिर उनके ऊपर कोई मुकदमा दायर कर दिया जाता है। बिहार में देखें कि कुछ दिनों पिछले दिनों एक पत्रकार की जली हुई हालत में लाश मिलती है, जो एक सच्चाई सिस्टम की सच्चाई को उजागर कर रहा है। कैसे देखते हैं इसको आप?
देखिए, बिहार में एक ही पत्रकारों की हत्या नहीं हुई है। मैं तो समझता हूँ हिंदुस्तान प्रेस के करीब चार पाँच पत्रकारों की हत्या हुई है और भी कई मीडिया वालों की हत्या हुई है। या तो हत्या के दो कारण होते हैं, या तो मीडिया कहीं ना कहीं किसी को ब्लैकमेलिंग करता है, बिहार में ऐसा बहुत चीज़ हुआ है, उससे भी हत्याएँ होती हैं, और या तो सरकार के आप विपरीत में जाते हैं तो उस पर हत्याएँ होती हैं। जैसा कि आप देख लीजिए, दो बजे रात्रि में सीबीआई डायरेक्टर बदल दिया जाता है, आरबीआई डायरेक्टर बदल दिया जाता है, बारह बजे रात्रि में अचानक से मोदी जी आते हैं, दो दो बार लॉकडाउन कर देते हैं। तो सिस्टम से नहीं कोई काम हो रहा है अभी। हम हैं राजा, जो हम चाहेंगे वही होगा। ये मोदी का शासन है और ये मोदी की मानसिकता है। कोई लोकतंत्र देश में नहीं चल रहा है, लोकतंत्र के हिसाब से कोई काम नहीं हो रहा। ऑफिशियल काम दिन में होते हैं और चोरी के काम रात्रि में होते हैं बारह बजे में, जो मोदी जी खूब करते हैं।
nitish kumar की तरफ भी इशारा है आपको?
अरे सब उसी थाली के चट्टे बट्टे, जब उसकी सरकार में है तो वही हुआ ना।
तो अभी तो बाईपोल का इलेक्शन हुआ, उसमें तो जीत गई है उनकी पार्टी।
अरे भैया, पाँच सौ रुपये हजार रुपए वोटर फिक्स हो गया है। पाँच सौ रुपए वोटर, हजार रुपए वोटर। वीडियो आपको निकाल के दिखाऊं, चार वीडियो दिखाऊंगा अभी आपको। बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। अब देश के अंदर ये चुनाव जो है ना, सिर्फ पैसे के ऊपर जीता जा रहा है। लोकतंत्र की ये कोई, और आप कहेंगे तो मैं भी इसलिए शायद चुनाव हारता हूँ।
अच्छा, आप इसलिए कि आप पैसा नहीं खर्चा करते हैं?
मैं पैसा नहीं खर्च करता हूँ, मैं क्यों पैसा खर्च करूंगा?
तो बिहार अभी बाईपोल में यही हुआ,
यही हुआ है, खुलेआम हुआ है, खुलेआम हुआ है। पाँच सौ हजार रुपए वोटर, पैसा इनके पास है, आखिर जा कहाँ रहा है पैसा इतना? ऐसा कौन सा चीज है जिस पे सरकार टैक्स नहीं वसूलती है, बताएं?
ऐसा कौन सा चीज़ है जिसमें सरकार टैक्स नहीं लेती है? उसके बाद भी देश कंगाल है, राज कंगाल है। पैसा विधायक को खरीदने में और चुनाव की रैलियों में और मीडिया माइनज में और वोटर को खरीदने में इन पे खर्च होता है।
अच्छा, बिहार सरकार हो या भारत सरकार, जो जो वायदे करके सत्ता में आई थी वो सब फेल नजर आ रहा है इस वक्त।
कि इन्हीं चीज़ों में खर्च हो रहा है पैसा तो सब चीज़ तो फेल होएगा ही होएगा। देश का सिस्टम भगवान बचाए बस। अब ऊपर वाला ही रक्षा कर सकता है इस देश की, नीचे वाले ने तो पूरी तबाही करने का प्लान बना लिया है देश को।
आप dhaneshwar mehto क्या कहना चाहेंगे देश के प्रधानमंत्री से?
मैं देश के प्रधानमंत्री से एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि आपने इतने कुकर्म कर दिए हैं कि आने वाला पीढ़ी, आने वाला समाज, आने वाला इतिहास नरेंद्र मोदी को कभी माफ नहीं करेगा।
ये dhaneshwar mehto हैं, भारतीय मित्र पार्टी के अध्यक्ष हुए। देश में अभी इस समय सबसे बड़ा मुद्दा महंगाई है, इस पे बात नहीं हो रही है, होना चाहिए। आने वाले दिनों में चुनाव को लेकर भारत सरकार क्या फैसला लेती है, इसके लिए इंतज़ार करना होगा। सहयोगी आशीष के साथ मैं जसीम हक, National Dastak, जंतर मंतर।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।